राजस्थान प्रशासनिक सेवा, आरेस, की अधिकारी प्रियंका विश्णोई जी का असामेक निधन केवल प्रशासनिक गल्यारे में नहीं, बलकि पूरे समाज में गहरे दुख और आक्रोश का कारण बन गया है. जहां एक और उनका अचानक चले जाना सभी के लिए एक भारी क्षती है, वहीं दूसरी और माना जा रहा है, इस घटना के पीछे चिकित्सा क्षेत्र में फैली लापरवाही और गैर जिम्मिदारी ने सभी को हिला कर रख दिया है. सूत्रों के अनुसार, प्रियंका विश्णोई को जल्दबाजी में चिकित्सको द्वारा बेहोशी का डबल डोज दिया गया, जोकी उनके जीवन के लिए घातक साबित हुआ. यहाँ घटना समाज में चिकित्सक शेत्र की गंभीर खामियों की और संकेत करती है. प्रियंका विश्णोई जी का असाम्येक निधन दुखद और स्तब्ध करने वाला है. चिकित्सको द्वारा जल्दबाजी में दिया गया डबल डोज उनकी मृत्यू का कारण बना. यह जिकित्सक शेत्र में फैली लापरवाही का घिनोना चहरा है. ऐसी गलतियों के लिए जिम्मेदार डॉक्टरों पर हो कारवाही प्रियंका जी का जाना राजस्थान प्रशासनिक सेवा के लिए एक बड़ी ख्षती है. इस घटना ने पूरे समाज को आक्रोशित कर दिया है. चिकित्सा क्शेत्र में इस तरह की लापरवाही अस्वीकार्य है. अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये कोई लापरवाही है या जल्दबाजी? प्रियंका विश्णोई के निधन के बाद यह सवाल उठ रहा है कि क्या यह एक चिकित्सियत रूटी का परिणाम था? प्रियंका विश्णोई के निधन का नहीं है, बलकि यह चिकित्सा क्शेत्र में फैली लापरवाही की एक और दर्दनाक कहानी है. इसको लेके अब उनके परिवार ने वसुन्धरा हॉस्पिटल जोधपूर के खिलाफ शिकायत दर्ज की, बाद में जोधपूर कलेक्टर के आदेश पर पांच डॉक्टरों की टीम गठित की गई थी. जाँच कमिटी तीन दिन में अपनी रिपोर्ट देगी. उसी रिपोर्ट के बाद ही सारी स्थिती साफ होगी. अगर जाँच में उनके उपचार में लापरवाही सामने आती है तो तुरन और कड़ी कारवाई की जाएगी. वही प्रियंका विश्णोई जी के निधन पर पूरे राज्य से समवेदनाएं आ रही हैं. शिव विधायक रविंद्र सिंग भाटी ने भी इस दुखत घटना पर गहरा शोक चताया. उन्होंने कहा कि प्रियंका जी का निधन न केवल एक प्रशासनिक अधिकारी का नुक कि प्रियंका जी कि अधिकारी का विधनाएं आ रही हैं.